अभी जो मैं डिसक्स करने वाली हूँ वो CPC के questions हैं और क्योंके page blur हैं तो मुझे यह नहीं पता यह कौन सी book में से हैं लेकिन मैं सेम उसी तरह question number बता दूँगी और उसका answer बता दूँगी आप लोग कोशिश कीजिएगा कि टैली कर लें इसके साथ CPC question number 1 पूछा गया था order number 8 rule number 1 में से और इसका जो right answer था वो written statement यानि की B option बिलकुल ठीक next question पूछा गया था inherent power of the court section number 151 में से और इसका जो right option था वो था question number A abuse of process पूछा गया था order number 1 parties to suit और रगे पूछा गया था rule number 4 B में से और इसका जो right option था वो liabilities था यानि की D option बिलकुल ठीक था पूछा गया था 96 2 में से dash में lie from an original degree and appeal में lie from an original degree option A बिलकुल ठीक था इसला सवाल पूछा गया था order number 6 rule number 2 में से a statement in a concise form of the material fact तो यह जो material fact था यह इसका right option था इसला सवाल पूछा गया था section number 1042 में से no appeal shall lie तो इसका जो right option था वो no appeal था इसला सवाल पूछा गया था order number 9 rule number 3 में से where neither party appears so to be dismissed तो इसका right option था वो dismissed था इसला सवाल पूछा गया था order number 39 rule number 4 में से order for injection may be discharged, varied or set aside तो इसका right option था वो any party था अगला सवाल order number 41 rule number 17 B में से पूछा गया था और यह ही ex party के मतलिक तो इसका right option था वो ex party ही था अगला जो सवाल पूछा गया है basically जो उन्होंने statement दी हुई है वो section number 9 court to try all civil suit unless barred की दी हुई है और इसका right option है वो बनता है expressly लेकिन जो यहां मुझे नजर आ रहा है उन्होंने section 3 लिखा हुआ है ठीक है तो यह एक mistake है और इसका right option मैंने आप लों को बता दिया है वो expressly है next question पूछा गया है section number 47 2 में से और यह काफी important है क्योंकि यह एक तो दफ question है वो है the court में और बिल्कु स्टार्ट में हमें यह बात पता चलती है the court में subject to any objection as to limitation and so on जो अगला question है यह एक दफा पहले repeat हो चुका है 2021 के एक log test में यह आया था ठीक है तो इसलिए मैं आप लों को कहती हूं कि जो previous papers हैं please उनको देख के जाया करें क्योंकि एक आदा सवा सवाल वहां से आ जाता है तो वह एक आदा नंबर होता है तो यह जो लिया गया है question 21 में से लिया गया है जिसमें हमें पूछा गया है कि code में क्या शामिल होता है तो जो code है उनमें rules शामिल होते हैं next question लिया गया है section number 16 की explanation में से और इसमें यह पूछा गया है कि इस section के जो प्रॉपर्टी है जो पाकिस्तान में सिटुएटीड होती है अगला सवाल जो लिया गया है वो ओर नमबर 41 रूल नमबर 33 पावर अफ कोट ओफ अपील में से लिया गया है और यह इलस्ट्रेशन है अब बात यह है कि यह जो इस वक्त जो हमारे पास Bare Act है कि उन में नहीं है लेकिन जब हम कोई Bare Act Google से डाउनलोड करते हैं तो वहां पे क्योंकि वह प्रीवियस है ठीक है यह हमारे पास कोई Bare Act उर्दू में मजूद है उर्दू लेंग्विश में तो वहां पे जो एक्जाम्पल है ये दी गई है और ये जो एक्जाम्पल है इसका राइट आप्शन वाय था अगला सवाल पूछा गया है सेक्शन नंबर 152 में से और इसका जो राइट आप्शन था वो था डिस्ट्रिक कोट इन विच नो अपील लाइज नेक्स्ट्ट्ट्र पूछा गया था अगें और नंबर 41 में से और इसमें से काफे सारे इस्टाफ़ कोस्ट्ट्ट्र आ चुके हैं तो ये एक important order वैसे ही बन चुका है इसके ओपर focus करने आप आपने और वो पूछा गया था rule नंबर 52 में से stay by court which passed the degree और इसका जो right option है वो the plaintiff seeks the recovery of money the plaintiff shall state the precise amount claimed ठीक है precise amount claimed ये जो है ये राइट ऑप्शन है जा सवाल definition clause 213 में से लिया गया था movable property includes growing crop next question लिया गया था section number 19 में से और मैं बिल्कुल हैरान हूँ इन्होंने पूरी की पूरी state में तुठाई हुई है और बिल्कुल last पे plaintiff वाला जो option था वह बिल्कुल ठीक था अगला सवाल order number 43 rule number 1 की जो sub class है ए में से पूछा गया था और इसका जो राइट option है वह order number 7 का rule number 10 है जो के returning of plant के मतलिक है तुमाम सवाला जो log test 23 September 2022 के CPC section में आये थे और बिल्कुल मुझे पता है ये थोड़े randomly हैं ये randomly इसलिए हैं क्योंकि जो मेरे पास images हैं वो बहुत ज़्यादा blur हैं और मैंने इंतहाई मुश्किल से देखके निशान लगा के फिर आप लों को बताया है कि कौन सा question कहा से आया था और इसका राइट option क्या है इसलिए फिर मैंने images अटैच नहीं की है साथ और दूसरी बात यह है कि इस दफ़ा जो question आये हैं वो ज्यादा लिए गए है order में से पहले क्या होता था पहले ये section में से ज्यादा लेती थे order में से एक आदा question आता था इस दफ़ा उन्होंने order को टच किया है its mean के next जो log it होगा उसमें में भी ज्यादा से ज्यादा question order में से ही आ जाए तो अब जो आप लोगोंने focus करना है अपना वो orders पे भी करना है ये एक tip है next log it test के लिए तो इसको mind में रखके अगले log it test की जिसे को कामिया फर्माएं आम